Vidya Prakashan Mandir Private Limited.
बच्चों, आपने सुना होगा, हाथी के दांत खाने के और और दिखाने के और। और यह बात हमारे अधिकांश नेताओं पर बिल्कुल सही बैठती है, क्योंकि वो लोग चुनाव के दिनों में इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वादे करते हैं, पर एक बार चुनाव जीत जाने के बाद अधिकतर लोग अपने किए गए वादों को भूल जाते हैं और केवल अपने स्वार्थ सिद्ध करने के लिए कार्य करते हैं। जो कुछ वो कहते हैं, क्या वास्तव में उनका स्वभाव ऐसा होता है? क्या वास्तव में वो ये सब करना चाहते हैं देश या समाज के लिए जो वो कहते हैं, जो वादे करते हैं? तो आज मैं चित्रा बंसल, आपकी हिंदी की अध्यापिका, आपकी हिंदी की पुस्तक उल्लास का जो पाठ पढ़ाने जा रही हूँ, उसमें आपको ऐसे ही लोगों का एक नमूना देखने को मिलेगा जो वास्तव में व्यवहार उनका कुछ और होता है और वो समाज और देश के आगे कुछ और ही मुखौटा पहनकर रखते हैं। पाठ का नाम है अधिकार का रक्षक और यह पाठ एक एकांकी के रूप में है। एकांकी कहते हैं नाटक के एक अंक को। बस फर्क इतना है कि नाटक में बहुत सारे पात्र होते हैं, अनेक घटनाएं होती हैं, जबकि एकांकी में पात्रों की संख्या कम होती है और घटना भी मुख्य रूप से एक ही दिखाई जाती है। तो हम पढ़ना शुरू करते हैं। अब आप देखेंगे कि जब भी एकांकी लिखा जाता है तो प्रारंभ में पात्रों के नाम लिखे होते हैं, कौन सा पात्र किसका अभिनय कर रहा है। उसके बाद ये लिखा होता है कि जहां वो सब हो रहा है, घटना घट रही है, वहां का वातावरण कैसा है, कहाँ का दृश्य है, कब का दृश्य है, ये सारी बातें एकांकी के प्रारंभ में लिखी जाती हैं। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं पात्र कौन-कौन है। सेठ जी जो प्रांतीय असेंबली के उम्मीदवार हैं, रामलखन सेठ जी का नौकर, रामदेई सफाई करने वाली, भगवती रसोईया, श्रीमती सेठ सेठ जी की पत्नी, बलराम सेठ साहब का छोटा बच्चा, संपादक कॉलेज के दो लड़के। समय कौन सा है? प्रातःकाल का। और स्थान कहाँ का है? सेठ साहब का ड्राइंग रूम। तो ये व्यवस्था होगी यदि हमें इस एकांकी को मंच पर दिखाना है, मंचन करना है इसका।
पर्दा उठने पर सेठ साहब समाचार पत्र देखते हुए, यानी जब मंच पर पर्दा उठेगा तो सबसे पहले क्या नजर आएगा कि सेठ साहब बैठे हैं और समाचार पत्र पढ़ रहे हैं और तभी टेलीफोन की घंटी बजती है। सेठ समाचार पत्र फेंकते हुए, हेलो हेलो, जी हाँ आप, अच्छा आप हरिजन और दलित सभा के मंत्री हैं, कहिए कल का जलसा कैसा रहा? अच्छा, आपके भाषण के बाद सभी दलित मेरे पक्ष में वोट देने को तैयार हो गए हैं? आपने भी खूब कही, मैंने तो अपना सारा जीवन दलितों और गरीबों को ऊपर उठाने में लगा दिया है। अब बच्चों को ही लीजिए, हमारे घरों में उनकी क्या दशा है, उनका लालन पालन, शिक्षा सब कितनी पुरानी पद्धति की है। बात बात पर डांट फटकार, सब डरपोक और दब्बू बनकर रह जाते हैं। उन्हें तभी बलराम आता है। बलराम कौन है? उनका बेटा। भीतर आकर, बाबूजी हम मेले, वो बोल ही रहा है, इतने में सेठ जी क्या करते हैं, चोंगे से यानी फोन से, रिसीवर से मुंह हटाकर गुस्से में, भाग यहाँ से, देखता नहीं मैं टेलीफोन पर बात। बलराम जोर से रोते हुए, मेले, वो शायद मेले में जाने की जिद कर रहा है और सेठ जी उसको जोर से दुत्कार रहे हैं। सेठ टेलीफोन पर, इधर जरा शोर हो रहा है, मैं अभी आपसे बात करता हूँ। चोंगा मेज पर रखते हैं, बच्चे का हाथ पकड़कर, चल निकल यहाँ से, एक थप्पड़ लगाते हैं। बच्चा रोता हुआ वहीं बैठ जाता है। नौकर को आवाज लगाते हैं, राम लखन, ओ राम लखन। फिर राम लखन आता है भागता हुआ, जी जी बाबूजी। सेठ एक चांटा मारते हुए, ले जा इसे, खबरदार यह फिर इधर आया, तुम्हें मना किया था ना। अब आप देखिए कि सेठ जी का व्यवहार कैसा लग रहा है, बहुत ही गुस्से वाला। ना तो उन्हें अपने बच्चे से बात करने की समझ है कि किस तरह से बात करनी चाहिए और ना ही नौकर से ठीक ठीक से बात कर रहे हैं। बात बात पर तो डांट रहे हैं, चांटे लगा रहे हैं। और अभी फोन पर क्या कह रहे थे कि उन्होंने हमेशा से समाज के हित में काम किया है और अब वो बच्चों के लालन पालन की ओर ध्यान देंगे और फोन पर बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं और उनका अपना व्यवहार अपने बच्चों के प्रति कितना निष्ठुर है, कितना कठोर स्वभाव है। राम लखन लड़के का हाथ पकड़कर, लिए तो जा रहे हैं, क्यों मार रहे हैं? सेठ, सुनो, कोई भी आए तो पहले खबर कर देना, समझे? नहीं तो तुम्हारी भी पिटाई कर दूंगा। चोंगा उठाकर। सेठ, हेलो अच्छा अभी आप हैं? तो तो मैं कह रहा था कि पूरे प्रांत में मैं ही ऐसा व्यक्ति हूँ जिसने पाठशालाओं में शारीरिक दंड तत्काल बंद कर देने पर ज़ोर दिया है। घर के नौकरों को ही ले लें, उन पर कितना अत्याचार किया जाता है। इस अत्याचार के विरुद्ध मैंने नौकर यूनियन स्थापित की है। मैं चुना गया तो वहाँ भी इन सब की सेवा करूँगा। अब आप खुद देखते जाइए कि सेठ जी की बातें और उनका व्यवहार कितना विपरीत है। जो वो बातें कर रहे हैं, अगर यही सब उनके व्यवहार में आ जाता, तब कितना अच्छा होता। पर बातें कुछ और और काम बिल्कुल ही उससे हटकर। राम लखन, बाबूजी सफ़ाई सेठ, क्रोध से, ठहर मूर्ख, नहीं नहीं, मैं नौकर से किसी आनी हँसी। हाँ तो आप घोषणा करवा दें। जी हाँ मैं कल अवश्य जलसे में आऊँगा। क्या करूँ? अवकाश ही नहीं मिलता। ही ही। अच्छा नमस्कार। नौकर से, तुम्हें कहा था इधर मत आना। राम लखन बाबूजी, सफ़ाई करने वाली अपनी मजदूरी मांगत है। सेठ, अगले महीने आए। रामदेई, बाबूजी, अरज करूँ, कुछ पैसा दे दें, घर में अनाज का एक दाना तक नहीं है। सेठ, अगले महीने लेना, जब तब आ जाती हो। रामदेई, महाराज, दो महीने हो गए हैं। सेठ, कह तो दिया, भाग जाओ इस समय। तो इस तरह से उन्होंने अपनी काम वाली रामदेई को भी दुत्कार दिया, डांट दिया और उसकी पगार जो कि वो दो महीने से नहीं दी है उन्होंने और अब भी वो दे नहीं रहे हैं, अब फिर उसे अगले महीने आने को कह रहे हैं। तभी भगवती आती है। जय राम जी की बाबूजी, हमारा हिसाब कर दो। सेठ लापरवाही से, आजकल चुनाव चल रहे हैं, कुछ दिन रुक जाओ। भगवती, और कितना रुकूं, बच्चों को कहाँ से खिलाऊं, बीमार बीवी को दवा। सेठ, लो दो रुपए फेंकते हुए और भागो यहाँ से। भगवती, मैं तो आज पूरा पैसा लेकर ही जाऊँगा। सेठ क्रोध से, भाग यहाँ से, नहीं तो चोरी के अपराध में जेल भिजवा दूँगा। तो किस तरह से वो अपने नौकरों पर, अपने सेवकों पर अत्याचार कर रहे हैं, यहाँ तक कि अपने घर के सदस्यों को भी वे कुछ नहीं समझते हैं। भगवती, हाँ हाँ यही तो करेंगे, खुद तो चंदे के नाम पर इकट्ठा किया धन हजम किए बैठे हैं। और सेठ भगवती को पीटते और बाहर धकेलते हुए, निकल जा यहाँ से। रामलखन रामलखन, आज का अखबार आया?
राम लखन डरते हुए, जी हाँ बड़े बाबू पढ़त हैं। सेठ, तुझे कहा था अखबार पहले इधर लाया करो, बूढ़े हो गए हैं, पर जा भाग कर लेकर आ। अपने आप, मेरा वक्तव्य कितना जोरदार था, वक्तव्य मतलब भाषण। छात्रों में हलचल मच जाएगी, फ़ोन बजता है। हेलो हेलो, कौन साहब? मंत्री होजरी यूनियन? नमस्कार नमस्कार, सुनाइए, आपके चुनाव क्षेत्र का क्या हाल है? वाह, क्या बात है, सब मेरे हक में ही वोट देंगे। कृतज्ञ हूँ मतलब मैं उपकार मानता हूँ सबका। मेरे अपने मुझे वोट देंगे, मैं आपका अत्यंत आभारी हूँ। मैं असेंबली में जाते ही मजदूरों की अवस्था सुधारने का प्रयास करूँगा। मैं आपकी एक एक मांग पूरी करवाऊँगा। नहीं नहीं, काम के घंटे तय होंगे और तनख्वाह भी पूरी। दरवाज़ा खुलता है और दुबले पतले आँखों पर चश्मा लगाए संपादक जी भीतर आते हैं। सेठ संपादक से, बैठिए टेलीफोन पर, हमारे संपादक जी आए हैं। अच्छा तो संध्या को आपकी सभा हो रही है, मैं आने की कोशिश करूँगा। और कुछ? अच्छा नमस्कार। चोंगा रखकर संपादक से, कहिए। राम लखन अखबार लेकर आता है। बड़े बाबूजी बोले, पढ़कर ही देंगे तो थोड़ी देर लग गई। सेठ, जा जा बाहर बैठ, समाचार पत्र देखने लगते हैं। संपादक, मैं मैं। सेठ, हाँ हाँ पहले आप ही कहिए। संपादक ओठों पर जीभ फेरते हुए, बात यह है कि मेरी मेरी आँखें बहुत खराब हो रही हैं। सेठ, आप डॉक्टर को दिखाइए, कहिए तो आपको डॉक्टर खन्ना के नाम की चिट लिख दूँ? संपादक, नहीं, वास्तव में मेरी आँखें इतना बोझ सहन नहीं कर सकती। आप तो जानते हैं रात को रोज दो तीन बज जाते हैं, इतना काम। सेठ, तो काम जल्दी निपटा लिया करो। संपादक, मैं आपसे पहले ही निवेदन कर चुका हूँ कि आप एक सहायक संपादक का प्रबंध कर दें। दिन को वह आ जाएगा, रात को मैं। सेठ, असंभव, बिल्कुल असंभव, काम तो आपको ही संभालना होगा। हाँ, पाँच रुपए तनख्वाह बढ़ा दूँगा। संपादक, मेरा स्वास्थ्य इजाज़त नहीं देता। सेठ क्रोध से, आप काम छोड़ना चाहें तो छोड़ दें, एक नहीं दस आदमी मिलेंगे। अभी फोन पर वो कह रहे थे कि सभी मजदूरों के हक में काम करूँगा, फैसले करवाऊँगा, काम के घंटे निश्चित करवाऊँगा और तनख्वाह पूरी होगी। लेकिन अब वो संपादक के ऊपर कितना अत्याचार कर रहे हैं। वो रात दिन काम करते करते थक चुका है, उसका स्वास्थ्य बिगड़ रहा है, पर उनका जो व्यवहार है उसके प्रति कितना कठोर है। वो कह रहे हैं तुम्हें काम करना है तो करो, एक की जगह दस मिल जाएँगे। राम लखन भीतर आता है। बाहर दो लड़के आपसे मिलना चाहते हैं। कोई सेक्रेटरी सेठ, जाओ बुला लाओ। संपादक से, आज के समाचार पत्र में मेरा जो वक्तव्य प्रकाशित हुआ है, उसमें मैंने छात्र संघ की दोनों मांगों का समर्थन किया है। मालूम होता है उसका कॉलेज के लड़कों पर अच्छा प्रभाव पड़ा है। यानी कि सेठ जी अपनी बातों से सबको खुश करने की कोशिश कर रहे हैं, मजदूरों को भी, छात्रों को भी, युवकों, देश के युवकों को भी, और अपने काम में वो बिल्कुल उलट हैं, बिल्कुल गलत उनका व्यवहार है हर किसी के साथ। संपादक मुँह फुलाकर, अवश्य पढ़ा होगा। दो लड़कों का प्रवेश, दोनों, नमस्ते साहब, सर, सेठ, नमस्ते, आज का मेरा वक्तव्य कैसा लगा? एक लड़का, छात्रों में सब और उसी की चर्चा है, बड़ा जोश है सब में। सेठ, आपके मित्र किधर वोट दे रहे हैं? वही लड़का, आज के वक्तव्य के बाद तो पचहत्तर प्रतिशत वोट आपके ही हैं। हाँ, विश्वविद्यालय पर जोर डालकर छात्रावास। सेठ, अवश्य अवश्य। वही लड़का, हम वर्तमान प्रिंसिपल को हटाना चाहते हैं, वे बहुत अनुशासन प्रिय और कठोर स्वभाव के हैं। सेठ गिरी हुई आवाज में, आपकी मांग उचित है, पर इतनी जल्दी यह सब कैसे होगा? वही लड़का, हम कल से हड़ताल करेंगे, आपने छात्रों के अधिकारों का बीड़ा उठाया है, इसलिए हम आपकी सेवा में उपस्थित हुए हैं। यानी कि वो जो बच्चे मांग कर रहे हैं वो बिल्कुल गलत है, वो उस प्रिंसिपल को हटाना चाहते हैं जो कि बहुत ही अनुशासन प्रिय हैं और उनका स्वभाव बच्चों को कठोर लगता है, तो इसलिए वो सेठ जी से उन प्रिंसिपल को हटाने की मांग कर रहे हैं। सेठ अनमने भाव से, मैं आपका सेवक हूँ, यह हमारे संपादक हैं, आप अपना बयान इन्हें दे दें या जितना उचित समझेंगे छाप देंगे। दोनों, ठीक है, हम कल संपादक जी की सेवा में उपस्थित होंगे, नमस्कार। और ऐसा कहते हुए वो चले जाते हैं। सेठ, इनका बयान बिल्कुल ना छापना, प्रिंसिपल हमारे कृपालु हैं और कमेटी के सदस्य हमारे मित्र। संपादक मुँह फुलाए हुए, जी अच्छा। तो यानी कि वो भी समझ रहा है कि सेठ जी क्या खेल खेल रहे हैं, छात्रों के सामने छात्रों की बात करते हैं और उनके पीठ पीछे कहते हैं कि उनका लेख नहीं छापना, तो बड़ा ही दोगला व्यवहार है उनका।
सेठ, आप घबराए नहीं, चुनाव हो जाने दें, फिर कोई प्रबंध करूँगा। इस समय नया आदमी रखना ठीक नहीं है। संपादक लंबी सांस लेकर जाते हुए, बहुत अच्छा। श्रीमती सेठ ज़ोर से दरवाजे को धक्का मारते हुए बलराम का हाथ पकड़े हुए आती हैं। श्रीमती सेठ, मैं कहती हूँ, आप बच्चों से प्यार करना कब सीखेंगे? जब देखो पीटते रहते हो। देखो तो सही गाल पर उंगलियों के निशान पड़ गए हैं। कभी तो तभी सेठ बीच में बोल पड़ते हैं, समाचार पत्र पर दृष्टि जमाए हुए, तुम्हें कभी बात करने का सलीका भी आएगा? जाओ, इस समय मेरे पास समय नहीं है। श्रीमती सेठ हाँ बात सुनने का समय नहीं, पर मारने का तो है। भूसे की कोठरी में बैठा रो रहा था। सेठ क्रोध से, इन्हें संभाल कर रखा करो, आ जाते हैं सुबह सुबह दिमाग चाटने। श्रीमती सेठ बच्चे को एक चपत लगाती है, तुझे कितनी बार समझाया, यहाँ ना आया कर, ये बाप नहीं दुश्मन है। दूसरों के बच्चों से प्रेम से प्रेम करेंगे, उनकी उन्नति के लिए भाषण झाड़ेंगे, बिल पास करवाएँगे, और घर में तो बात तो बिल्कुल ठीक कह रही हैं वो वो भी परेशान हैं उनके व्यवहार से कि बाहर तो बड़ी बड़ी बातें करते हैं और घर में उनका व्यवहार कितना खराब है सबके साथ। सेठ क्रोध में पागल होकर पत्नी को धकेलते हुए, निकलो, कितनी बार कहा है इस कमरे में ना आया करो। श्रीमती सेठ, आप कभी अंदर आए तो ना, सारा दिन मिलने वालों का तांता लगा रहता है। तांता मतलब लाइन लगी रहती है। आखिर हमें कुछ कहना हो तो किस समय कहें? सेठ, मैंने कौन सा उनका सिर फोड़ दिया जो तुम्हें कहने की ज़रूरत पड़ गई? श्रीमती सेठ, हाँ हाँ उसी की कमी है, अब फोड़ दो। सेठ, तुम पागल हो गई हो, निकलो यहाँ से। श्रीमती सेठ, ठीक है, हम इस घर में रहेंगे ही नहीं। रामलखन तांगा ले आ, मैं अभी मायके जाऊँगी। तेज़ी से बच्चे को लेकर जाती है, दरवाज़ा ज़ोर से बंद होता है, फोन बजता है। सेठ कर्कश आवाज़ में, मतलब तीखी आवाज़ में, हेलो हेलो, ओह श्रीमती सरला देवी, आवाज़ में मधुरता लाते हुए, क्षमा कीजिए, मैं कुछ परेशान था, कहिए कैसे याद किया? जी हाँ, तबीयत तो ठीक है, कहिए आपके महिला समाज ने क्या पास किया है? मैं भी कुछ आशा रखूँ क्या? मैं आपका अत्यंत आभारी हूँ, आप विश्वास रखें, महिलाओं के हितों की मैं पूरी रक्षा करूँगा, महिलाओं के अधिकारों के लिए लड़ूँगा। मुझसे बढ़िया रक्षक आपको वर्तमान उम्मीदवारों में और कोई ना मिलेगा। तो कितना विचित्र उनका स्वभाव है। अभी अभी अपनी पत्नी का इतना उन्होंने दिल दुखाया।
बात बात पर गुस्सा कर रहे हैं, उनका कोई सम्मान नहीं है, इज्जत नहीं है उनकी नज़रों में, और केवल अपनी बातों से बाहर के लोगों को खुश करने में लगे हुए हैं ताकि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा वोट मिल सके। ना उन्हें घर वालों की परवाह है, ना अपने सेवकों की, ना बच्चों की, ना अपनी पत्नी की। उन्हें केवल अपना वोट बैंक बढ़ाना है, अपनी राजनीति में जीत हासिल करनी है, यही उनका मकसद है। और जिन मुद्दों को लेकर वो जीतना चाहते हैं, उन्हीं मुद्दों पर घर पर उन्होंने पूरा माहौल खराब किया हुआ है। तो ये हमें एक झलक मिली है एक ऐसे व्यक्ति की जिसका दोगला व्यवहार होता है, बाहर कुछ और अंदर कुछ। तो क्या देखा आपने कि एक व्यक्ति जो समाज को सुधारने की बात कर रहा है, बच्चों के भविष्य को बनाने की बात कर रहा है, महिलाओं के अधिकारों की सुरक्षा की बात कर रहा है, वो अपने ही परिवार में अपने एक बच्चे, अपनी पत्नी और अपने सेवक के साथ कितना दुर्व्यवहार कर रहा है। तो इस तरह का दोगला व्यवहार करना एक बहुत बड़ा विकार है, बुराई है हमारे व्यक्तित्व की। तो पहले जो भी कुछ परिवर्तन हम बाहर देखना चाहते हैं, सबसे पहले वो अपने अंदर लाना होता है। तभी हमारे बोली हुई बातों में भी ताकत आती है, जब हम उस पर पहले अमल करते हैं और फिर दूसरों से उस राह पर चलने को कहते हैं। तो जैसा आप दूसरे से चाहते हैं, जैसा आप बाहर दिखाना चाहते हैं, बाहर के वातावरण में जो परिवर्तन चाहते हैं, पहले उस वो परिवर्तन आपको स्वयं में लाना चाहिए।
Vidya Prakashan Mandir Private Limited.